कदर, तुम उन्हें जाके शर्बत दे आओ और देखो किसी चीज़ की कमी नहीं होनी चाहिए अब चीज़ें टेबल पर रख दो मैं अभी रख देती हूँ ले आओ सईद के बेटे को मार कर हम इल्जाम लगाना चाहते थे बारान पर लेकिन असा हुआ नहीं ये है के बारान के दिर में खंजर कैसे घूंपा चाहे शाम बखेर खुशाम दीद बेटे खुशाम दीद भतीजे शुक्रिया जिहान कहा है? वो नहीं आया अपने दोस्त के पास रुखेगा आज और कल ट्रिप पर भी जाएगा तुम तो नहीं बेच रही थे उसे उसका जाना भैता रहे ठीके चलो खाना खाते हैं आप खाईए मैं बाबा से मिलो बैट जाओ कुछ बातें कर लेते हैं अब तक कुछ किया ये नहीं आप जाके खाना खाईए चाचा बाद मिलता हूँ या अला इतने साल मैंने अपने बच्चों को इन परिशानियों से बचा कर रखा हमें अच्छी ख़बर की तौफीख अता फर्मा बाबा क्या आप कुछ खाएंगे जल्दी नहीं बेटी खा लूँगा मैं बाद में हाई अला कसम से बहुत भूग लग रही थी मुझे तो ज़रा देखो तो क्या पका है अरे ये तो मुझे बहुत पसंद है बहुत मज़िदार बना है ये तो वैसे आँटी जो आपने चाहा वो आपको मिल भे गया सुमरूत अरे कुछ नहीं बड़े हो के समझ जाएगी चलो लड़कियों बाते बन करो और अपने बाबा को कुछ खाने के लिए दो मैं जब भी फारिग होती हूँ तो दुकान पर भी टाइम देती हूँ तो फिर यहां क्यो आई हो मेरी बहन बहर जा रही है यहां काम करके टिकेट लेकर उससे मिलने जाओंगी टिकेट मैं करा दूँगी तुम फिकर मत करो बिलकुल इंशाल्ला ऐसा ही होगा जुमरूत तुम्हें कहीं जाने की ज़रूरत नहीं सहीद आ जाओ किसकी कॉल है बाबा? हाँ, हेलो, रुकना ज़रा क्या हो रहा है अम्मी? कुछ नहीं, तुम सूप इदर रखो चाचा ने आपको बताया होगा उन्हें वो जालिम मिल गए है अम्मी को मारने वाले और आपको इस कुरसी तक पहुँचाने वाले मिल गए हैं बाबा बगर आप फिकर मत करें मैं अम्मी की वसियत निभागे रहूँगा जिहान की हिफाज़त करूँगा इस मसले से दूर रखूँगा उसे उसका किरदार साफ रहेगा अम्मी के खून को जाया नहीं होने दूँगा वे आप पूर सुकुन रहें ये बाबा सब ठीक कर दूँगा मैं आपके सर को कभी नहीं चुकने दूँगा वो आदमी बच नहीं पाएगा उसका एक बेटा भी है हिसाब सीधा है उसके बेटी की चान लेनी होगी ताकि हिसाब पराबर हो जाए ठीक है भाईजान ठीक है अगर आपको कुछ पता लगे तो बताईएगा बाबा उन लोगों के बारे में कुछ पता चला कुछ भी पता नहीं चला बेटे हाला के मैंने कोशिश भी की है परिशान मत हो बाबा तो आपका ख्याल सही निकला अगर ये वो ही होते तो इंतिजार नहीं करते दुकान के अतराफ वो कितनी देर तक रहे मुझे अंदाजा नहीं लेकिन जब मैं निकला तो वो नहीं थे शायद वो हमारे लिए ना आये हों बाबा आ जाए खाना ठंडा हो रहा है ठीके वेटी शुक्री आते हैं लेक नहीं लेक्चरी इंतिटफला अ वो रहे करेता हैं अन्नी इंतिण के अन्Anton Kodak भाव रहीं कर सुनको difद्द़-घल मुझे यकीन नहीं आ रहा कि तुम इस किसम के आत्मी से मिले हो क्या बताओं मैंने अपनी सिंदकी में इतना बदमिजाज और जालिम इनसान नहीं देखा घोड़े का क्या हुआ? क्या मार दिया? मुझे नहीं मालूम उसके बारे में सोचकर बेचैन हो जाती हूँ सोचो जरा उसकी टांग तूटने की वज़े से क्या हम उसकी जान ले लेंगे? घट्या आत्मी और तुम्हारे साथ भी उसका रवाई अच्छा नहीं था जिसे खोड़े की परवा नहीं वो किसी की क्या परवा करेगा? कोशिश कर रहा था वो उसके लोग भी उसकी शकल देख रहे थे उसके खौफ में डूबे हुए मगर वो तुम्हें नहीं डरा सका तुमने यकीनन उसे लाजवाब कर दिया होका बहुत बहादूर हो तुम अब ज़्यादा चड़ाओ नहीं तुम मुझे मैं चड़ा नहीं रही तुम्हें तुम हमेशा से ही ऐसी हो जब हम छोटे होते थे बचपन से ही तुम मेरी आइडियल रही हो तुमने हमेशा मेरा खयाल रखा है तुम्हारी जाने के बाद मैं क्या करूँगी? किसके साथ रात बर बैट कर बाते किया करूँगी मैं? और कुकीज कौन देगा मुझे? बड़ी बाते बनाने लगी हो तुम? मेरा दिल हमबीशा तुम्हारे साथ रहेगा हम रोज वीडियो कॉल कर लिया करेंगे वो क्या जवाब देगा बाबा? बारान क्या करेगा? जहान को तो मामले से अलग कर दिया है कुछ समझ में नहीं आ रहा अजीब सूरत्याहर है फिर हम क्या करें? बेटा वो जो चाता है उसे करने दो क्यों? जहान नौजवान है उसके होने नहोने से फर्क नहीं पड़ता लेकिन बारान काफी जहीन है काफी खुश्यार है वो अगर बारान ये काम करता है और जेल चला जाता है तो सोचो जरा समझ रहे हो तुम ऐसे हालात में हम कराबे खान्दान को एक सत्रा साल के नौजवान के हवाले नहीं कर सकते हर काम में उसके साथ होंगे हम मश्वरे भी हमारे ही चलेंगे हर मौामले में हमारी मर्जी चलेगी यानि सब कुछ हमारे हाथ में होगा है ठीक करें आप हमें इस तरह रहना होगा कि कोई हम पर शक्त न करे बारान की हर बात खामुशी से सुनकर उसकी हमायत करनी है तो मैं उसकी तवज्जो हासल करनी होगी ये तो बहुत आसान है अब बिल्कुल फिगर ना करें आसानी से कर लूँ मैं बारान अब क्या करना है कोई मनसूब बनाया तुमने उन बदबखतों को कैसे सबक सिखाना है फिकर मत करें चाचा मैं संभाल लूँगा चाहो तो फिराद को अपने साथ ले जा सकते हो एक खांदान है हम ऐसे मुश्किल वक्त में खुनी रिष्टे का साथ होना बहतर होता है मुझे जरूरत नहीं और मदाखलत भी पसंद नहीं ये काम कल हो जाएगा मुझे जरूरत नहीं